Hello and welcome back to proxy Gyan. Proxy Gyan में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर, आपका मेंटर Prakash द्विवेदी, और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं लेक्चर नंबर 4। Chemistry का ये हमारा लेक्चर 4 है। हम टोटल 3 लेक्चर को डिस्कस कर चुके हैं और ये हम फोर्थ लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम। देखिए lecture number 4 structure of atom का पार्ट 2। स्ट्रक्चर ऑफ एटम को हमने दो पार्ट में डिवाइड करके रखा है जिससे आपका कोई भी पॉइंट छूट के ना जाए। तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, बहुत सारी चीज़ में आपको बताना है, इसलिए हमने इसको दो पार्ट में रखा है। स्ट्रक्चर ऑफ एटम क्या है हमारे पास, पहला पार्ट है हम ये जो देख रहे हैं, इसके अंदर बहुत सारे मॉडल को देखेंगे, एटम क्या होता है हम वो चीज़ डिस्कस करेंगे, कैसे बना होता है, एटम्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो चीज़ हम डिस्कस करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, प्रोटॉन्स क्या होते हैं, न्यूट्रॉन्स क्या होते हैं, ये जो नए नए टर्म्स आप सुन रहे हैं ये क्या होते हैं वो चीज़ हम डिस्कस करेंगे। पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज क्या होता है वो डिस्कस करेंगे। हम मॉडल देखेंगे किस तरीके से एटम इलेक्ट्रॉन वगैरह घूमते हैं गोल गोल, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो एटम आपका दिखता कैसा है, क-, जो प्रीवियस लेक्चर में आप लोग, अ, बोल रहे थे कि कैसे समझना है हमें एटम कैसा दिखता है, तो वो चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे किस तरीके से आज आपका एटम दिखता है। चलिए हम आगे डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आगे चलते हैं, हम एटम के बारे में देखते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो एटम की अगर मैं आपको बताता हूँ, एटम क्या होता है हमने पहले ही देखा था, प्रीवियस लेक्चर में हमने थोड़ा सा डिस्कस किया था एटम्स के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको समझना कि एटम्स होती है क्या है। देखिए हमने बात की थी कि सपोज कोई एक आपके घर की दीवार बन रही है, ये आपके घर की दीवार है, इस घर की दीवार में क्या हो रहा है कि आपने क्या किया, छोटे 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 ईंटें लगाई। अब ये जो ईंटें लगाई, सपोज ये हमारी ईंटें हो गई, आ, ये ईंटें हो गई, इस तरीके से आपने ईंटें लगा दी। तो ये जो छोटी छोटी ईंटें हैं वो क्या है, आपकी एटम का काम कर रही हैं। सपोज ये मैटर है और ये छोटी सी ईंट क्या है, एक एटम। क्लियर हो रहा है? मैटर जो भी मिलके बनता है, कोई भी मैटर, आपका पेन, पेंसिल, बुक, कोई भी चीज अगर आपके आसपास दिख रही है वो सभी चीज मैटर से मिलके बनी, एटम से मिलके बनी होती है। मैटर होती है और मिलके किससे बनी होती है, एटम से। अब जो भी चीज जो है स्पेस घेरती है उसे हम कहते हैं मैटर, और जिसका कुछ ना कुछ मास होता है, मास मतलब वजन होता है, वेट होता है, उसे हम मैटर कहते हैं। क्लियर हो गया? सभी प्रकार के जो मैटर होते हैं अपने अलग-अलग टाइप्स के एटम से मिलके बने होते हैं।
एटम्स को हम क्या कहते हैं? बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ मैटर। मतलब ब्लॉक्स को बनाने में, कोई भी मैटर को बनाने में एटम का अहम रोल होता है। अगर एटम नहीं होंगे तो वो मैटर भी नहीं होगा। छोटे-छोटे एटम मिलके ही मैटर बनाते हैं। जिस तरीके से छोटी-छोटी ईंटें मिलके आपको एक बहुत बड़ी बिल्डिंग और घर बनाते हैं, उसी प्रकार छोटे-छोटे एटम मिलके क्या बनाते हैं? आपका मैटर बनाते हैं। ये आपको क्लियर हो गया, समझ में आ गया। आगे चलते हैं हम एटॉमिक थ्योरी। देखिए काफी इंपॉर्टेंट है ये एटॉमिक थ्योरी हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, इसलिए आपको इसको समझना है। जॉन डाल्टन जी ने इसको दिया था एटॉमिक थ्योरी को। तो इन्होंने एटम्स की स्टडी की और एटम्स के बारे में कुछ बताया, तो उसकी थ्योरी को हम क्या कहते हैं? एटॉमिक थ्योरी। इसके एक एक पॉइंट को आपको नोट डाउन करना है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, लेक्चर को शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, कॉपी और पेन साथ में लेके बैठ जाना है जब भी आप लेक्चर को देख रहे हो, जिससे आप आने वाले टाइम पर रिवीजन अच्छे से कर सके, आपके नोट्स अच्छे से प्रिपेयर हो जाए। All matter is made up of atom. सभी प्रकार के मैटर जो हमने डिस्कस किए, सभी प्रकार के मैटर एटम से ही मिलके बने होते हैं। क्लियर हो गया। सेकंड नंबर पे क्या है, atoms of an element are identical. कोई भी एलिमेंट का, कोई अगर एक पर्टिकुलर टाइप का एलिमेंट है, अगर मैं एलिमेंट की बात करता हूँ, सपोज गोल्ड है, तो गोल्ड एक पर्टिकुलर एटम से मिलके बना होगा। गोल्ड का एटम और आयरन, आयरन मतलब लोहा, लोहे का एटम अलग-अलग होगा। आपके सोने का, आपके लोहे का, दोनों का एटम अलग-अलग होगा, लेकिन सोना जो बना होगा वो एक ही एटम से मिलके बना होगा। ये आपको समझना है। Each element has a different atom, जो कि अभी हमने डिस्कस किया। ईच एलिमेंट, हर एलिमेंट के पास अपने डिफरेंट डिफरेंट एटम होते हैं, अलग-अलग टाइप के एटम होते हैं। जैसे गोल्ड के पास अलग एटम हो गया और स्टील के पास अलग हो गया। इस तरीके से जितने भी कंपाउंड है, जितने भी एलिमेंट्स हैं, उन सब के पास अपने अलग-अलग एटम होंगे। क्लियर हो रहा है। Atoms can engage in a chemical reaction. Atoms जो होते हैं केमिकल रिएक्शन में एंगेज हो सकते हैं। देखिए अगर आप किसी भी चीज से रिएक्शन करवाते हैं तो आपको देखने को मिला होगा कि सपोज एसिड वगैरह अगर कहीं पे गिर गया तो वो थोड़ा सा खुरदुरा हो जाता है या जल जाता है। तो क्या होता है, स्टार्टिंग के जो उसके एटम होते हैं वो जल जाते हैं, वो टूट जाते हैं। तो वो चीज मैटर करती है कि एटम्स जो है एंगेज होते हैं केमिकल रिएक्शन में, ये आपको समझना है। Atoms can neither be created nor be destroyed. Universal statement. इस स्टेटमेंट को तो आपको बिल्कुल भूलना नहीं है। ना एटम को क्रिएट किया जा सकता, आप एटम को नहीं बना सकते हैं, ना आप एटम को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ना आप एटम को, ऐसा नहीं कि आप एटम को बिल्कुल खत्म कर दीजिए, वो एटम एक अलग होके कहीं और चला जाएगा, लेकिन वो टूटेगा नहीं, खत्म नहीं होगा। एटम आप ऐसा कह सकते हैं इनडिविजिबल, वो आप उसे डिवाइड नहीं कर सकते, वो इतना छोटा होता है कि आप उसे डिवाइड नहीं कर सकते हैं।
क्लियर हो गया? एटम्स आर इनविजिबल, आप अपनी आंखों से, नॉर्मल आंखों से एटम्स को नहीं देख सकते हैं, वो चीज़ क्या होती है? इनविजिबल होती है। तो ये हमारी एटॉमिक थ्योरी थी जो कि हमने डिटेल में डिस्कस करी। अगर कोई भी पॉइंट आपसे नहीं आ रहा हो या कोई भी दिक्कत है तो आप हमसे डायरेक्टली क्वेश्चन, क्वेश्चन कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, एटम किस किस चीज़ों से मिलके बना होता है, कंपोनेंट्स ऑफ एटम। देखिए एटम्स के ये कंपोनेंट्स हैं, इसको हमें समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एटम्स के कौन कौन से कंपोनेंट हैं? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस आप ध्यान, अगर कोई भी अगर न्यूक्लियस बोले तो इसका मतलब ये होता है ना सेंटर में आपका न्यूक्लियस कहाँ सेंटर है, मतलब किसी भी चीज का सेंटर क्या होता है? न्यूक्लियस होता है। At the centre of all atom is the nucleus. तो न्यूक्लियस का मतलब क्या है? सेंटर में। अगर कोई भी चीज सेंटर में है तो उसे हम क्या कहेंगे? न्यूक्लियस। तो एटम के न्यू सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है? न्यूक्लियस। कोई भी एटम है, एटम के सेंटर पे क्या रहेगा? न्यूक्लियस। क्लियर हो गया। अब nucleus contain protons and neutrons. जो न्यूक्लियस होता है, सपोज ये बहुत बड़ा एटम है, उसके सेंटर पे क्या आ गया? न्यूक्लियस। अब न्यूक्लियस के अंदर क्या प्रेजेंट रहेगा? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अब आप क्वेश्चन करेंगे सर ये बहुत अजीब अजीब से नाम है, हमको याद नहीं हो रहे हैं, हम इसे कैसे रिटेन रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? तो बिल्कुल सिंपल है। देखिए प्रोटॉन्स क्या होते हैं? Positive charge. P means positive, P means proton. याद हो गया आपको, कोई दिक्कत ही नहीं हुई। देखिए हमने कितने जल्दी याद कर लिया। P means proton, P means positive, और जो पॉजिटिव नहीं है वो क्या है? नेगेटिव होगा। लेकिन न्यूट्रॉन नेगेटिव नहीं है। न्यूट्रॉन क्या है? अनचार्ज है, न्यूट्रल। न्यूट्रॉन न्यूट्रल, क्लियर हो रहा है ना? आप कंपेयर कर पा रहे होंगे न्यूट्रॉन और न्यूट्रल, आधी स्पेलिंग सेम है। तो न्यूट्रॉन क्या होता है? जिसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता, ना पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है। तो प्रोटॉन सिर्फ पॉजिटिव होता है, इसको ध्यान रखना है। तो इस हिसाब से हमारा न्यूक्लियस क्या हो गया? सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव हो गया, क्योंकि इसके अंदर कोई भी नेगेटिव तो है ही नहीं, तो इसलिए क्या हो गया? सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव है। और एक ऐसा जिसके पास कोई चार्ज नहीं है, तो ये क्या हो गया? न्यूक्लियस हमारा कैसा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज है। क्लियर हो रहा है आपको? कोई भी एटम, किसी भी एटम के अंदर सेंटर में न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर दो होते हैं कंपाउंड के, आ, मतलब दो चीजें होती हैं, क्या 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 होती हैं? प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। अब प्रोटॉन्स क्या होती हैं? पॉजिटिवली चार्ज आयंस होते हैं, एक एटॉमिक पार्टिकल है एक, और समझ लेना है किसी प्रकार का पार्टिकल है। और न्यूट्रॉन जो होता है न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल मतलब जिसके ऊपर कोई भी चार्ज ना हो। क्लियर हो गया आपको? अब एक नेगेटिव चार्ज वाला भी आने वाला है जिसे हम इलेक्ट्रॉन कहते हैं। यहाँ तक किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आगे चलते हैं हम। देखिए इलेक्ट्रॉन्स जिसकी हम बात कर रहे थे वही चीज निकल के आ जाती है।
न्यूक्लियस के आजू बाजू ऑर्बिट में जो घूमता है, देखिए ये हमने दिखा दिया, आपको दिख रहा होगा कि ये रेड वाला, सपोज रेड वाला क्या है यहाँ पे, प्रोटॉन, और ये क्या है, ब्लू वाला neutral, neutron, proton positive charge, neutron negative charge. बार बार रिपीट करेंगे याद हो जाएगा। आजू बाजू कौन घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, ग्रीन कलर में इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं आजू बाजू। कैसे चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको, आपके लिए ये आपको समझना कि इलेक्ट्रॉन कैसा होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो जो पॉजिटिव नहीं है वो क्या है, नेगेटिव चार्ज है। तो नेगेटिवली चार्ज एटॉमिक पार्टिकल, ये सभी क्या है, एटॉमिक पार्टिकल्स इन्हें कहा जाता है। एटम्स के पार्टिकल्स को एटॉमिक पार्टिकल्स कहते हैं। क्लियर हो रहा है, एटम्स के पार्टिकल्स को एटॉमिक पार्टिकल्स कहते हैं। इस तरीके से आप पढ़ते जाइए, आपको याद होता जाएगा। Electron negative charge, proton positive charge और न्यूट्रॉन न्यूट्रल। क्लियर हो गया, तीन एटॉमिक पार्टिकल पार्टिकल्स हैं एटम्स के अंदर, हमने तीनों को डिस्कस कर लिया। न्यूक्लियस के अंदर क्वेश्चन आएगा आपको, न्यूज की न्यूक्लियस के अंदर कौन-कौन सी चीजें प्रेजेंट होती हैं, तो आप क्या बताएंगे, न्यूक्लियस के अंदर सर दो चीजें प्रेजेंट होती हैं। कौन-कौन सी चीजें होती हैं, प्रोटॉन होती हैं और न्यूट्रॉन। इसमें से पॉजिटिव चार्ज कौन होता है, प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव चार्ज, पीपी, प्रोटॉन मतलब पॉजिटिव चार्ज। तो फिर, अ, न-, न्यूट्रॉन जो है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है? सर न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल मतलब जिसके ऊपर कोई भी चार्ज ना हो, जीरो चार्ज, तो ना वो पॉजिटिव होता है ना वो नेगेटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉन सर आसपास घूमता रहता है। इलेक्ट्रॉन के ऊपर कैसा चार्ज होता है, तो यस सर इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। क्लियर हो गया, हमने सारी चीजें रिवाइज कर ली। अब हम आगे मूव करते हैं। आप देखते हैं एक मॉडल, बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल हो जाता है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। ये कहते हैं जे जे थॉमस जी आते हैं और सबसे पहले ये अपना एक मॉडल लेके आते हैं, प्रपोज करते हैं, जिसे आपको याद रखना है क्या मॉडल का नाम है, plum pudding model. Plum pudding model इसको कहा जाता है। अब इसको वो किस तरीके से कंपेयर करते हैं, आप देखिए बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे समझाया गया है। इस फिगर को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। आपने वाटरमेलन देखा होगा, ये वाटरमेलन है, इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, जो बीज होते हैं, जिस तरीके से बीज इससे इसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं किसी भी प्रकार से, ये इलेक्ट्रॉन होते हैं, इन्हें इन्होंने इलेक्ट्रॉन कहा। और जो रेड कलर के जिसको हम खाते हैं तो वो क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज, प्रोटॉन, उसको प्रोटॉन कह दिया उन्होंने। अब इन्होंने ये चीज़ कहा, लेकिन क्या इनकी कही हुई चीज़ सही है? नहीं, ये चीज़ सही नहीं है, ऐसा नहीं होता है। लेकिन एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि थॉमस मॉडल के अनुसार जो है इलेक्ट्रॉन कहाँ प्रेजेंट रहते हैं और पॉजिटिव चार्ज जो है कहाँ प्रेजेंट रहता है। तो उन्होंने बोला कि आपस में इस तरीके से कहीं भी ये प्रेजेंट रहेंगे, तो इन्हें हम थॉमस मॉडल कहते हैं। वाटरमेलन से आप इसको कंपेयर कर सकते हैं कि जब भी आपको क्वेश्चन में डाउट हो, थॉमस मॉडल की बात हो, मतलब ऐसा समझना थॉमस जी थे वाटरमेलन बहुत खाते थे, उनको वाटरमेलन बहुत पसंद था, तो उन्होंने क्या किया, वाटरमेलन को एटम बना दिया। उन्होंने हर चीज़ में उन्हें वाटर एटम दिखने लगा, तो उन्होंने वाटरमेलन को ही बोल दिया कि वाटरमेलन की जैसे ही हमारा एटम होता है। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं। ये मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, तो आप चाहें तो यहाँ इसको एक बार रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ऐसा खास इंपॉर्टेंट नहीं है कि इन्होंने बोला कि नेगेटिव चार्ज इस तरीके से घूमता रहता है, पॉजिटिव चार्ज बीच बीच में रहता है। तो जो मैंने अभी आपको बताया वो सही सारी चीज़ें मैंने रिटर्न फॉर्म में दे दी हैं, तो आप चाहें तो इसे नोट डाउन कर सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम आते आते हैं रदरफोर्ड मॉडल। आखिर उन्होंने बोल के चले गए थॉमस जी ने, अब कोई तो आएगा वो उससे कॉन्ट्रोडिक्ट करेगा, बोलेगा सर नहीं नहीं, रदरफोर्ड जी आते हैं, सर आप क्या बोल रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पॉजिटिव चार्ज जो है वो सिर्फ और सिर्फ सेंटर पे है और सेंटर पे हमारा न्यूक्लियस होता है। सर ऐसा नहीं है, आपने थोड़ा सा गलत बताया है, आप इसको देखिए। उन्होंने बोला सर आप कैसे बोल सकते हैं, रदरफोर्ड जी बोलते हैं, थॉमस जी बोलते हैं, आप कैसे बोल सकते हैं कि आप जो बोल रहे हैं वो सही है और मैं गलत हूँ। तो ये बोलते हैं सर देखिए हमने एक एक्सपेरिमेंट किया है जिसे कहते हैं रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। इसको आपको समझना है। रदरफोर्ड जी हमारे प्यारे रदरफोर्ड जी, इन्होंने कहा सर देखिए ये है एटम, हमने इन्होंने क्या किया, एक थिन बहुत पतली गोल्ड की फॉइल ली, मतलब एक तरीके का गोल्ड, गोल्ड लिया पतला सा पीस टाइप का। अब गोल्ड फॉइल ली इन्होंने, उन्होंने क्या किया, अल्फा पार्टिकल को यहाँ से बीम करवाया। अल्फा पार्टिकल आपको समझना है पॉजिटिव चार्ज, कोई भी पॉजिटिव चार्ज एक तरीके से उनके पास था, उन्होंने पॉजिटिव चार्ज को फेंका। तो क्या होता है आपको पता है, ये प्रॉपर्टी तो पता होगा, आपने Physics में पढ़ी होगी कि पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज जब पास में आते हैं तो एक दूसरे से दूर दूर भागते हैं। जैसे कि चुंबक में होता है, आपने देखा होगा नॉर्थ नॉर्थ जब पास में आएंगे तो दूर भागते हैं, और जब आप उस तरीके से करेंगे साउथ और नॉर्थ करेंगे, अलग अलग वाला करेंगे तो वो पास में आ जाएंगे, चिपक जाएंगे। और जब नॉर्थ मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव जब भी रहते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं। तो ये क्लियर हो गया आपको, पॉजिटिव पॉजिटिव दूर भागते हैं, नेगेटिव नेगेटिव दूर भागते हैं, और पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में जुड़ते हैं। क्लियर हो गया। अब देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या बोला, इसके अंदर इन्होंने समझाया कि सर देखिए जब मैंने अल्फा पार्टिकल भेजे तो क्या हुआ कि बहुत सारे पार्टिकल जो है यहाँ पे वापस निकल जा रहे थे, लेकिन एक सेंटर में से एक बहुत ही कम जो है टकरा के वापस आ रहे थे। तो जहां से वो वापस आएंगे टकरा के, मतलब क्या हो रहा है, वो उसको दूर भेज रहा है सर। तो जो दूर भेज रहा है वो क्या है, न्यूक्लियस है। वो एक छोटा सा है एटम के अंदर, न्यूक्लियस है वो, और न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज। तो इन्होंने यहाँ से ये चीज़ को समझाया कि सर जो है आप जो बोल रहे हैं वो गलत है, सेंटर पे न्यूक्लियस होता है जो कि जहाँ से ये एक आया अल्फा पार्टिकल और पॉजिटिव से पॉजिटिव टकराया और वापस चला गया। तो यह क्लियर हो गया। और बाकी तो इलेक्ट्रॉन थे तो यहाँ पे आजू बाजू सेट सेट बाहर निकल गए, इस तरीके से बाहर निकलते चले गए।
ये, और सिर्फ सेंटर में से है। तो उन्होंने बोला सर कुछ ना कुछ ऐसा है जो सेंटर पे पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि मैंने पॉजिटिव चार्ज भेजा वो टकरा के वापस आ गया। वो कहाँ से वापस आया? सिर्फ सेंटर वाले से, और बाकी जो भेजे थे वो सब आप निकल गए, उन वो वापस नहीं आए। तो ये इन्होंने यहाँ समझा, उन्होंने चलिए चलिए आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। तो यहाँ पे इन्होंने कंक्लूजन निकाला। इन्होंने क्या बताया एक्सपेरिमेंट करने के बाद, इन्होंने बताया कि जो हमारा एटम होता है वो क्या होता है, vast majority of the particle were not deflected at all. तो इन्होंने बोला कि बहुत सारे पार्टिकल जो हैं, हमने जो, अ, अल्फा पार्टिकल्स भेजे थे पॉजिटिव चार्ज, वो डिफ्लेक्ट ही नहीं हुए, बिल्कुल मुड़े ही नहीं। तो वो क्या है, उन्होंने बताया कि जो हमारा एटम है वो क्या है, खाली है, चारों तरफ क्या हुआ है, एक जैसे स्पेस होता है उस टाइप से, और सेंटर में से पास होके आ रहा है। तो उन्होंने बोला सेंटर जो है भरा हुआ है। सेंटर किस चीज़ से भरा हुआ है? सेंटर पॉजिटिव चार्ज से भरा हुआ है। इन्होंने बोला सेंटर के अंदर क्या है, पॉजिटिव चार्ज, जो कि हमने पहले देखा कि सेंटर में हमारा पॉजिटिव चार्ज है, उन्हें उसे इन्होंने क्या कहा, न्यूक्लियस कहा। अब इन्होंने कहा एटम आर न्यूट्रल ओवरऑल। उन्होंने कहा ओवरऑल जो एटम है वो क्या है, न्यूट्रल है, ना कि ना ही उसके अंदर पॉजिटिव है ना ही नेगेटिव। मतलब न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज जब इक्वल मात्रा में रहते हैं, इक्वल क्वांटिटी में रहते हैं, तो आप उसे न्यूट्रल कह सकते हैं। न्यूट्रल का मतलब ये नहीं कि उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल का मतलब ये है, साइंस की भाषा में आपको समझना है। वैसे तो आप कहेंगे कि उसके पास कोई चार्ज नहीं, लेकिन न्यूट्रल का मतलब ये होता है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों बराबर क्वांटिटी में प्रेजेंट है। सपोज ये बॉडी अगर मैं बोलता हूँ ये क्या है, ये न्यूट्रल है। कैसे? क्योंकि इसके पास पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में मिलके खत्म कर दिए एक दूसरे को। यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव मिलके आपस में क्या कर दिए, खत्म कर दिए एक दूसरे को। तो ये क्या हो गया, न्यूट्रलिटी हो गई। ये इसे आप न्यूट्रल कहते हैं। तो ये हमारा एटम हो गया। हमने यहाँ पे देख लिया इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा कि सेंटर में क्या होता है, हमारा न्यूक्लियस होता है जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है और आजू बाजू में भी नेगेटिव चार्ज हो सकता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम यहाँ पे दोनों चीज़ों को कंपेयर करते हैं, Thomson model of atom Rutherford versus Rutherford model of atom. दोनों ने एटम्स के बारे में बताया, दोनों ने थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें अलग अलग बताई, उन सारी चीज़ों को हम देख लेते हैं। इन्होंने बताया, थॉमसन जी कहते हैं, Thomas model of an atom stated that electrons are embedded in positively charged solid material which is spherical in shape. इन्होंने बोला एटम तो स्फेरिकल शेप होता है, चलिए इन्होंने भी ये चीज़ बोला कि एटम भी स्फेरिकल शेप होता है। इन्होंने बोला कि जिस तरीके से हमारा वाटरमेलन का गूजा होता है और जो प्रेजेंट रहता है उस तरीके से पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है। इन्होंने बोला नेगेटिव चार्ज जो है वो कहाँ प्रेजेंट है, बीच बीच में कहीं पे नेगेटिव चार्ज जो है प्रेजेंट है। लेकिन रदरफोर्ड जी कहते हैं सर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हमारा जो पॉजिटिव चार्ज है हमारे न्यूक्लियस के अंदर है, एटम के न्यूक्लियस में सिर्फ पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है और आजू बाजू जो है बिल्कुल पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट नहीं है। लेकिन ये आपको समझना है, अ, थॉम्सन मॉडल का जो भी मॉडल है वो गलत है, ये नहीं है, आपको इसको रटना नहीं है कि ये, ये है, इन्होंने ऐसा कहा था पर ये चीज़ सही नहीं है, इनकी बहुत सारी चीज़ें सही है रदरफोर्ड। अभी जो है नेक्स्ट लेक्चर में जब हम डिस्कस करेंगे कि बोर्स मॉडल, तो वहाँ हम बताएंगे कि वो एग्जैक्टली निकल के आता है क्या इन्होंने चीज़ें बताई। फिर does not give any detail about the atomic nucleus. अब न्यूक्लियस के बारे में इन्होंने कोई भी डिस्कस नहीं किया, लेकिन इन्होंने न्यूक्लियस के बारे में अच्छे से बताया कि सेंटर पे न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर ही पॉजिटिव चार्ज होता है। इन्होंने क्या बताया, state that electrons are embedded in a solid material. इन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन जो है किसी सॉलिड मटेरियल के अंदर बंधा हुआ है, लेकिन इन्होंने बताया electron are located around central solid material. जो सॉलिड मटेरियल सेंटर पे न्यूक्लियस है उसके आसपास इलेक्ट्रॉन है। अब कैसे इलेक्ट्रॉन है इन्होंने ये चीज़ नहीं बताई, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो रदरफोर्ड जी ने नहीं बताया। नेक्स्ट क्या है, indicate that atom is spherical structure. इन्होंने एटम्स को स्फेरिकल स्ट्रक्चर बोला, दैट इज सिंपल, करेक्ट है। और इन्होंने भी बोला कि एटम जो है स्फेरिकल है और जो है सेंटर, सेंटर पे कोर है और बाकी जगह खाली है, सेंटर भरा हुआ है और बाकी जगह हल्का फुल्का है, खाली है। तो ये रदरफोर्ड और थॉम्सन मॉडल हमने डिस्कस किया है, आपस में कंपेयर कर लिया। आई थिंक आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। So thank you very much for the discussion. कैसा रहा लेक्चर आज आपको बताना है, और अगर कोई भी डाउट आपको लेक्चर से रिलेटेड होता है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट मैंने आपको दे दिया है, डायरेक्टली आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन जो है अराइज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। So thank you, thank you very much for the discussion.